आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi students so आज हम क्लास एट का चैप्टर नंबर सिक्स इस वीडियो में करेंगे, जिसका नाम है this is Jody's fawn so fawn कौन होता है? फॉन होता है जो डियर का बच्चा होता है, एक जो छोटा डियर होता है, उसे हम फॉन कहते हैं। तो यहाँ पे जॉडी जो है वो मेन कैरेक्टर है और उसके फॉन के बारे में यहाँ पे बात की गई है। तो हम देखते हैं कि किस तरीके से जॉडी का और इस एनिमल का रिलेशन एज इन स्टोरी हमें यहाँ पे बताया गया है। Before you read Often, instead of rushing to the doctor to treat a small cut or burn, we find quick and effective cures using things available at home. अब यूजुअली क्या होता है कि हम डॉक्टर के पास जाने के, जैसे हमें कभी लग जाती है, कोई कट लग जाता है या हम जल जाते हैं तो हम एकदम से डॉक्टर के पास नहीं जाते इन छोटी छोटी चीज़ों के लिए। हम क्या ढूंढते हैं? बहुत फास्ट और इफ़ेक्टिव जिनका असर जल्दी से हो सके, ऐसी चीज़ें घर में ढूंढते हैं। Can you think of some such home remedies for तो आप क्या कुछ ऐसी रेमेडीज़ के बारे में, औषधियों के बारे में, ऐसे तरीकों के बारे में बता सकते हैं जो कि घर में वो चीज़ें मिलें जिससे हम ये चीज़ क्योर कर सकें? सबसे पहली क्या? A cut on your knee अगर आपके पैर पे, आपकी घुटने पे कट लग जाता है तो उसके लिए आप घर में ऐसी क्या चीज़ ढूंढ सकते हैं जिससे वो ठीक हो सके? A burn on your arm अगर आपके हाथ जल जाता है तो आप उस पर ऐसा क्या लगा सकते हो जो आपके घर में अवेलेबल हो? अ बी स्टिंग अगर आपको मधुमक्खी काट लेती है, तब आप क्या लगा सकते हो ताकि वो जो दर्द है वो ज़्यादा ना हो या वो आगे ना बढ़े जहर। In this story Jody's father has been bitten by a rattlesnake अब इस स्टोरी के अंदर क्या है कि जो जॉडी है मेन कैरेक्टर उसके पापा को एक रैटल स्नेक ने काट लिया है। He quickly kills a doe and uses its heart and liver to draw out the poison तो वो क्या करता है कि वो एकदम से डो डो होता है एक डियर को बोलते हैं डो उसको मार देता है और उसका हार्ट और लिवर यूज़ करता है पॉइजन उसके फादर की बॉडी से बाहर निकालने के लिए। Jody wonders what will happen to the little fawn left without a mother तो अब उसे बहुत ज़्यादा आश्चर्य हो रहा है इस चीज़ का, वो इस बारे में सोच रहा है कि अब उस बेचारे जो बच्चा है, वो उसका बिना माँ के क्या होगा। Jody allowed his thoughts to drift back to the fawn अब जॉडी जो है वो बार बार किसके बारे में सोच रहा है? Drift back means go back to वापस जाना। उस छोटे से फॉन के ऊपर उसकी बार बार जो है थॉट प्रोसेस हो रही है। He could not keep it out of his mind उसके दिमाग से वो निकल ही नहीं रहा है। He had held it in his dreams in his arms उसने क्या कर रखा है? उसको अपने हाथों में पकड़ रखा है, अपने सपनों में, और वो उसी के बारे में बार बार सोचे जा रहा है। He slipped from the table and went to his father's bedside अब वो क्या करता है कि वो अपनी टेबल से उठ के चला जाता है और अपने पापा के पास जो उनका बेड होता है, वहाँ पे साइड में जाके बैठ जाता है। Penny lay at rest Penny जो है, वो यहाँ पे आराम कर रहे हैं। यहाँ पे पेनी कौन है?
जॉडी के फादर का नाम है Penny. His eyes were open and clear but the pupils were still dark and dilated. उनकी जो आईज हैं वो खुली हुई हैं, ओपन है और क्लियर हैं, पर जो उनका प्यूपिल है वो अभी भी काले रंग का है और डायलेटेड मीन्स बढ़ा हुआ है एंड लार्ज और भी ज़्यादा वाइड वो हो गया है। Jody said how are you feeling pa? तो जॉडी अपने फादर से पूछता है कि पापा आप कैसा फील कर रहे हो? Just fine son, old death has gone thieving elsewhere. तो बोलता है कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ और जो डेथ मेरे पास आई थी अब वो कहीं और चली गई है। ये एक तरीके से उन्होंने मुहावरा जैसे हम बोलते हैं हमारी हिंदी में, वो यहाँ पे बताया है कि old death has gone thieving elsewhere. But wasn't it a close shave? पर वो कह रहे हैं कि क्या हम बहुत ही नज़दीकी से बच नहीं गए? Close shave means a narrow escape, जब हम बहुत बारीकी से बच जाते हैं किसी चीज़ से। तो यहाँ पे उसके फादर जो हैं उनको रैटल स्नेक ने काट लिया है, पर अभी वो ठीक है। I agree. तो जॉडी बोलता है हाँ हाँ। Penny said I am proud of you boy, the way you kept your head and did what was needed. तो पेनी यहाँ पे कहता है कि मैं, मुझे तुम पे गर्व है, अपने बेटे को कहता है कि किस तरीके से तुमने अपना जो सर है वो ऊँचा रखा और जिस तरीके से तुमने उस समय बिहेव किया, जो करना चाहिए था, जो उस समय की डिमांड थी वो तुमने पूरी की। पा यस सन। तो जॉडी यहाँ पे बोलता है कि पा, तो उसका फादर जो है पेनी वो बोलता है yes son. Pa do you recollect the doe and the fawn? तो वो पूछता है कि क्या आपको वो जो डो था और वो जो फॉन था, मतलब जो मदर और वो जो बच्चा था, वो याद है? क्या आपको उनके बारे में कुछ पता है? I can never forget them, मैं उन्हें कभी नहीं भूल सकता। The poor doe saved me, that's certain. तो वो जो बेचारा डो था, जो डियर था, उसने मुझे बता, बचाया, ये तो बात जायज़ है। Pa the fawn may be out there yet. तो वो बोलता है कि पापा शायद वो जो फॉन है, वो जो डियर का बच्चा है, वो अभी भी वहाँ बाहर घूम रहा होगा। It might be hungry and very scared. वो हो सकता है बहुत ज़्यादा भूखा भी हो और डरा हुआ भी हो। तो पेनी बोलता है I suppose so. तो वो कहता है कि हाँ शायद मुझे भी ऐसा ही लगता है। Pa I am a big boy now and don't need to drink milk. तो वो बोलता है कि पापा मैं अब एक बड़ा बच्चा हो गया हूँ और अब मुझे दूध पीने की ज़रूरत नहीं है। Why don't I go and see if I can find the fawn? तो क्यों ना मैं ऐसा करूँ कि मैं बाहर जाऊँ और वो जो डियर का बच्चा है, that is the fawn, उसे ढूंढूँ। And bring it here and raise it. उसे मैं अपने घर पे लेके आऊँ और उसे यहीं पे बड़ा करूँ। Penny lay quiet staring at the ceiling. जो पेनी था वो चुपचाप वहाँ लेटा रहा और छत की तरफ देखता रहा। सीलिंग मीन्स जो छत होती है रूम की, उसकी तरफ। Boy you have got me hemmed in. तो वो कहता है कि जो जॉडी है सॉरी जो पेनी है वो कहता है कि बेटा तुमने मुझे एक ऐसी सिचुएशन में डाल दिया है जिसमें मैं मना नहीं कर सकता। हेम्ड इन मीन्स एक ऐसी सिचुएशन में किसी को कॉट कर लेना जिसमें आप उसे मना नहीं कर सकते। It won't take much to raise it pa it will soon start eating leaves and acorns तो वो बोलता है कि पापा, वो ज़्यादा दिन नहीं लेगा बड़े होने में और वो जल्दी ही जो पत्ते हैं वो खाना शुरू कर देगा और एकॉर्न्स होते हैं स्मॉल ब्राउन नट्स छोटे छोटे ब्राउन कलर के नट्स होते हैं, वो खाना वो स्टार्ट कर देगा। वो ज़्यादा दिन अपने ज़्यादा पैसे भी नहीं लगेंगे, उसको बड़ा करने में ज़्यादा हमारा खर्चा भी नहीं लगेगा और हम उसे बड़ा कर सकते हैं अपने पास। You are smarter than boys of your age तो पेनी बोलता है कि तुम तुम्हारी एज के बॉयज़ से ज़्यादा समझदार हो। We took its mother and it's it wasn't to blame तो वो कहते हैं कि हमने उसकी जो माँ है उसको मार दिया है और ये ब्लेम जो है वो हमें लेना पड़ेगा। Surely it seems ungrateful to leave it to starve तो पेनी बोलता है कि ऑब्वियस सी बात है कि अगर हम उसे बाहर भूखा मरने के लिए छोड़ देते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा गलत बात होगी। Son I can not say no to you तो वो कहते हैं कि मैं तुम्हें मना नहीं कर सकता। I never thought I would live to see another day मैंने कभी भी ये नहीं सोचा था जब सांप ने मुझे काटा कि मैं अगला दिन भी जो है वो देख पाऊँगा। Can I ride back with Mill Wheel and see if I can find it तो वो कहता है कि क्या मैं मिल व्हील के you know पीछे जा सकता हूँ और उसे ढूंढ सकता हूँ? Tell your ma I said you can go तो वो कहता है कि अपनी माँ को कहना, पेनी कहता है कि अपनी माँ को कहना कि मैंने तुम्हें आधे मतलब परमिशन दे दी है कि तुम जा सकते हो उसे ढूँढने के लिए। He sidled back to the table and sat down. His mother was pouring coffee for everyone. Sidled back means walked back quickly. वो चुपचाप वापस जाता है कि कोई नोटिस ना करे मतलब उसकी मॉम के पास अब वो जा रहा है और टेबल पे जाके वहाँ चुपचाप बैठ जाता है। उसकी मॉम क्या कर रही होती है उस टाइम? सबके लिए कॉफ़ी बना रही होती है, कॉफ़ी कप्स में डाल रही होती हैं। पॉरिंग मीन्स भरना। He said ma pa says I can go bring back the fawn. तो वो अपनी मॉम को बोलता है कि मम्मा पापा ने मुझे परमिशन दे दी है कि मैं जा सकता हूँ और वो जो फ़ोन है उसे वापस लेके आ सकता हूँ। She held the coffee pot in mid air. तो उन्होंने क्या किया, जैसे ही वो सुना उसकी मॉम ने, तो वो जो कॉफ़ी का पॉट था वो हवा में ही रह गया। What fawn? तो कहते हैं कैसा fawn? The fawn belonging to the doe we killed. तो वो कह रही है वही फ़ोन जो कि जिसकी माँ को हमने मार दिया था। We used the doe's liver to draw out the poison and save pa. हमने वो जो डो है उसका लिवर यूज़ किया था कि हम वो पॉइजन जो है पापा की बॉडी में से निकाल सकें। She gasped. Gasped means होता है कि जब आपकी सांस बढ़ जाती है, आप हाँफने लगते हो, तो वो एकदम से ऐसे लंबी सांस लेती है। Well for pity sake pa says it would be ungrateful to leave it to starve. तो वो कहती है कि मतलब वो कहता है कि मतलब कि दया के बहाने से ही या हम उस पर दया दिखाएँ, उसी के लिए हमें ऐसा कर देना चाहिए। पापा ने ऐसा कहा है कि ये बहुत ही ज़्यादा अनग्रेटफुल होगा, मीन्स ये अच्छी बात नहीं होगी, निर्दयता होगी कि उसे भूखा मरने के लिए हम बाहर छोड़ छोड़ दें।
Doc Wilson said that's right ma'am nothing in the world comes quite free तो जो डॉक विल्सन होते हैं वो कहते हैं, आप सही कह रहे हो मैम क्योंकि इस वर्ल्ड में कुछ भी फ्री का नहीं मिलता है। The boy's right and his daddy's right जो बॉय है that is Jody and the daddy that is Penny वो दोनों सही कह रहे हैं। Mill Wheel said he can ride back with me तो मिलवील बोलते हैं कि ये मेरे पीछे बैठ के जा सकता है। I help him find it मैं उसकी मदद करूँगा उसे ढूँढने के लिए। She set down the pot helplessly. When if you'll give it to your milk, we have got nothing else to feed it. She set down the pot helplessly. अब वो क्या करती हैं, वो जो पॉट हवा में होता है जिससे वो कॉफ़ी पौर कर रही होती हैं, वो उसे रख देती हैं क्योंकि अब उन्हें समझ नहीं आ रहा है कि क्या करना चाहिए। तो फिर वो कहती हैं कि मैं तुम्हें मिल्क दूँगी जो तुम पीते हो और हमारे पास उसको खिलाने के लिए इसके अलावा कुछ भी नहीं है। Millwheel said come on boy we have got to get riding तो मिलवील बोलता है कि चलो चलो, हमें अब जाना है राइडिंग पे। ये मिलवील है यहाँ पे देख सकते हैं और इसके पीछे जो है वो जॉडी बैठा हुआ है। Ma Baxter asked anxiously you will not be gone along तो वो उसकी मॉम जो है वो बहुत एंशियसली मीन्स बहुत ही चिंता में पूछती हैं कि तुम अकेले नहीं जाने वाले हो। Jody said I'll be back before dinner for sure तो जॉडी बोलता है कि मैं डिनर से पहले मम्मा वापस आ जाऊँगा। Millwheel mounted his horse and pulled Jody up behind him तो मिलवील क्या करता है, अपना जो हॉर्स है उसके ऊपर बैठ जाता है और जॉडी को पीछे से अपने पीछे बिठा लेता है ऊपर खींच के। He said to Millwheel do you think the fawn still here तो जॉडी जो है वो मिलवील से पूछता है कि तुम्हें क्या लगता है कि जो फॉन है वो अभी भी यहाँ होगा? Will you help me find him क्या तुम मुझे उसे ढूँढने में मदद करोगे? We will find him if he is alive तो मिलवील कहता है कि हम उसे ढूंढ लेंगे अगर वो ज़िंदा होगा तो। How you know it's a he तो वो कहता है कि तुम्हें कैसे पता कि वो ही है या शी है? The spots were all in a line on a doe fawn Pa says the spots are very every which way तो वो कहता है कि मैंने देखा था कि उसके ऊपर जो डॉट्स थे, जो डियर के ऊपर यूजुअली डॉट्स होते हैं, वो एक फाइन लाइन के अंदर थे। जबकि मेरे पापा ने बताया है कि जो डो होती है, डो का फॉन होता है, उसके जो स्पॉट्स होते हैं वो मतलब रैंडम होते हैं, एक साथ नहीं होते हैं। Every which way means in different directions तो उन्होंने यही बोला कि वो जो डो के, जो फॉन के ऊपर स्पॉट्स थे, वो लाइन में थे। और एक डो फॉन के अंदर पापा कहते हैं कि जो स्पॉट्स होते हैं वो हर किसी डायरेक्शन में होते हैं। अब हम यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हैं वो देखेंगे। What happened to Jody's father यहाँ पे जॉडीज के फादर को क्या हुआ था? उनके पापा को यहाँ पे एक रैटल स्नेक ने काट लिया था। How did the doe save Penny's life तो डो जो है एक डियर उसने पेनी की लाइफ किस तरीके से बचाई?
वो इस तरीके से बचाई कि उसे मार दिया गया और उसका जो लिवर और हार्ट है वो पेनी की बॉडी में से पॉइजन निकालने के लिए यूज़ किया गया। Why does Jody want to bring the fawn home? अब जो जॉडी है वो फॉन को घर वापस क्यों लाना चाहता है? वो उसे घर वापस इसलिए लाना चाहता है ताकि वो उसकी टेक केयर कर सके, क्योंकि उसकी मॉम जो है वो मर चुकी है इसमें, तो वो सोचता है कि शायद वो बाहर बहुत डरा हुआ होगा और भूखा भी होगा। How does Jody know that the fawn is a male? तो जॉडी को ये कैसे पता होता है कि जो फॉन है वो मेल है? वो उसे इस तरीके से पता होता है क्योंकि उसके पापा ने बोला था कि जो भी मेल होते हैं उनके ऊपर जो डॉट्स होती हैं वो एक लाइन में होती हैं, जबकि जो फीमेल होती हैं उनके ऊपर जो डॉट्स होती हैं वो अलग-अलग डायरेक्शंस में होती हैं। तो वो कहता है मैंने उसे देखा था, उसके ऊपर जो स्पॉट्स थे वो एक परफेक्ट लाइन के अंदर थे। तो इसके अंदर जो फर्स्ट पार्ट है इस वीडियो में हम वो कंप्लीट कर चुके हैं। सेकेंड पार्ट जो है वो हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। Thank you.
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।